बात करते हैं tula rashi की। जो tula rashi के जातक है, जब आपका मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, नए प्रकार के व्यापार से लाभ होगा, चतुर्दिक विकास होगा। यात्रा अगर कोई नया करना चाहता है तो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध हो सकता है। परेशानियां दूर होंगी, नए रोजगार से आपको लाभ मिलेगा। पदोन्नत होने की संभावना बन रही है, कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। दूर देश की यात्रा होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, पत्नी को नौकरी मिल सकती है। स्वास्थ्य को लेकर के आप सचेत रहें, सावधानी क्या बरतनी है, रोग और शत्रु से सचेत रहें। उपाय क्या करना है, बहन को सफेद कपड़ा दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं Bhagya Guru कार्यक्रम। Bhagya Guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, सारी बातें हम आपको बताएंगे। इसके बाद बात करेंगे कि आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 3 अगस्त 2024, दिन है शनिवार, चतुर्दशी तिथि है, पुनर्वसु नक्षत्र है। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के सोलह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के तेरह मिनट पर। शकुनीकरण है, आज चंद्रमा रहेगा कर्क राशि में। शुभ मुहूर्त है 12 बजे से लेकर के बारह बज के तिरपन मिनट तक रहेगा। राहु काल है सुबह नौ बज के पाँच मिनट से लेकर दस बज के छियालीस मिनट तक रहेगा और पूर्व दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है कर्क राशि में, तो जब चंद्रमा कर्क राशि में हो तो व्यक्ति की महत्वाकांक्षाएं बहुत बढ़ जाती है और व्यक्ति टास्क टारगेट ओरिएंटेड हो के अगर कार्य करे तो उसको बड़ी सफलता मिलेगी। आज आपके जो चिर प्रतीक्षित रुके हुए कार्य संपन्न होंगे, माली हालत अच्छी होगी और समय आपके लिए अनुकूलता लिए हुए है। राहु काल में किसी भी नए प्रकार के कार्य करने से बचें। शुभ मुहूर्त में अगर कोई भी कार्य करते हैं तो आपके लिए फायदेमंद होगा। अगर यात्रा छोटी दूरी की है और यात्रा करना है तो आप क्या करें कि दही गुड़ खा के माता पिता का चरण स्पर्श करके यात्रा करें, यात्रा आपका शुभद हो जाएगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम संग शनैश्चराय नमः। यह जो महामंत्र है सूर्यपुत्र शनि का है। शनि को कहते हैं कि न्याय के देवता है और ये कर्मों के हिसाब से कर्म के फल के प्रदाता हैं। शनि का नाम आते ही लोग घबरा जाते हैं। तो शनिवार के दिन अगर आप इस मंत्र का जप करते हैं तो शनि की कृपा पर बरसेगी और आप आगे बढ़ेंगे, प्रगति करेंगे, आपका चतुर्दिक विकास होगा।